तो तस्वीरें हम लगातार आपको दिखा रहे हैं केदारनाथ से, और मैं खुद उस प्रांगण में मौजूद हूं जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुछ ही मिनटों के बाद आने वाले हैं। मैं तस्वीरों में आपको दिखाना चाहता हूं। देखिए, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री यहां पर मुझे नजर आ रहे हैं, जो ऊपर से ठीक उसी स्थान से नीचे की तरफ आ रहे हैं जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चौपर लैंड हुआ है। और प्रधानमंत्री अब इसी मार्ग से, हमने देखा कि अब से कुछ देर पहले पूर्व मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत यहाँ से गए हैं और अब उत्तराखंड के मुख्यमंत्री यहाँ पर मुझे नजर आ रहे हैं। ठीक इसी रास्ते से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब से कुछ ही मिनटों के बाद यहां पर पहुंचने वाले हैं। नीचे नीचे की तरफ वो जाएंगे, जो प्रांगण है उसमें वो प्रवेश करेंगे। और ये तस्वीर आप देख रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर है, जो प्रधानमंत्री अब पहुंच रहे हैं उस प्रांगण में, केदारनाथ बाबा के मंदिर के प्रांगण में, जहां पर वो पूजा अर्चना करेंगे। बाबा के बड़े भक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, और पांचवी बार उनका ये प्रधानमंत्री बनने के बाद केदारनाथ का दौरा। और केदारनाथ में जब पहली बार प्रधानमंत्री आए थे तभी उन्होंने वादा किया था कि वो केदारनाथ की तस्वीर बदल कर रख देंगे, केदारनाथ को केदारपुरी के तौर पर वो बसाएंगे। और प्रधानमंत्री अब देखिए, आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि आगे बढ़ रहे हैं और उस प्रांगण में, यानी कि मंदिर के प्रांगण में आने वाले हैं। तैयारियां पूरी हो चुकी है। खुद मुख्यमंत्री उत्तराखंड के यहां पर मौजूद हैं, कई वरिष्ठ नेता बीजेपी के यहां पर मौजूद हैं, साधु संत कैलाशानंद गिरी जी हमको नजर आ रहे हैं, यहां से हम देख पा रहे हैं कि वो मौजूद हैं, सुरक्षाकर्मी मौजूद हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के स्वागत के लिए यहाँ पर पूरी तैयारी हो चुकी है। प्रधानमंत्री कुछ ही पल में, कुछ ही क्षण में अब इस प्रांगण में यानी कि केदारनाथ मंदिर में प्रवेश करने वाले हैं और उसकी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां से अब चल चुके हैं। देखिए, थोड़ा सा थोड़ी सी दूरी है जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो चौपर है, जो लैंड हुआ है, वहां से थोड़ी सी दूरी है जिस जगह पर इस वक्त हम खड़े हैं, मंदिर स्थान, जहां पर मंदिर का स्थान है, मंदिर है जहां पर, वहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचने वाले हैं। बहरहाल बहरहाल अब मैं आपको बता दूं कि यहां प्रधानमंत्री जब पहुंचेंगे तो लगभग आधे घंटे का उनका मंदिर के भीतर पूजा का कार्यक्रम है और इसी दौरान आरती यहां पर होगी। उस आरती में भी प्रधानमंत्री शामिल होंगे। देखिए, यहाँ की आरती बहुत खास होती है और इस आरती में जब भक्त यहाँ केदारनाथ आते हैं दर्शन करने के लिए, पूजा करने के लिए, तो उस आरती में वो जरूर उपस्थित रहना चाहते हैं। और और ऐसा खास मौका है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए, तो जाहिर सी बात है प्रधानमंत्री जब यहाँ पर आ रहे हैं तो वो उस आरती में शामिल होंगे, आरती करेंगे बाबा की। और देखिए कितना खास मौका है, खासतौर से उत्तराखंड के लिए, पूरे देश के लिए और शिव भक्तों के लिए, क्योंकि केदारनाथ दो हज़ार तेरह के बाद जो तस्वीर यहाँ की निकल कर आई थी, उसके बाद किसी ने सोचा नहीं था कि यहाँ पर आना इतना आसान होगा, इतनी आसानी से और इतनी सुगमता से यहाँ पर Baba kedarnath के दर्शन भक्त कर पाएंगे। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वो कर दिखाया है जो उन्होंने सोचा था। खासतौर से अगर केदारनाथ की बात करें तो यहाँ का कायाकल्प जो है वो उन्होंने लगभग लगभग कर दिया है। यहाँ पर निर्माण कार्य जो है वो कई स्तर पर पूरा किया गया है। सबसे पहले देखिए जो निर्माण कार्य था वो मंदिर और मंदिर के आसपास के इलाकों में किया गया था। यहाँ पर एक मोटी दीवार खड़ी की गई ताकि आगे अगर इस तरह की कोई घटना घटती है, इस तरह की कोई आपदा आती है, तो वो दीवार जो है पहले सबसे पहले इस मंदिर परिसर को बचा सके। कंक्रीट की दीवार खड़ी की गई और ठीक उसी कंक्रीट की दीवार के बगल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चौपर अब से कुछ देर पहले लैंड हुआ है और प्रधानमंत्री अब आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। जैसा कि आप तस्वीरों में देख रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केदारनाथ रहेंगे। अब सवा ग्यारह बजे तक, लगभग साढ़े ग्यारह बजे तक वो यहाँ पर रहेंगे। जो अभी तक उनका जो मिनट टू मिनट कार्यक्रम है उसके मुताबिक वो यहाँ सवा ग्यारह बजे तक रहेंगे। इस दौरान वो संबोधित भी करेंगे। यहाँ पर जो भक्त मौजूद हैं, जो लोग मौजूद हैं, उसके लिए भी इंतजाम किए गए हैं। वहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए एक ठीक इसी मंदिर के प्रांगण में एक स्टेज तैयार किया गया है और नीचे कुर्सियां लगाई गई है, जहां प्रधानमंत्री आज ये बताएंगे केदारनाथ वासियों को और साथ ही देश को कि चार सौ करोड़ की जो सौगात वो लेकर आ रहे हैं केदारनाथ के लिए, उसमें क्या क्या है। एक छोटे से ब्रेक के लिए हम रुक रहे हैं, लेकिन इन्हीं तस्वीरों के साथ हम रुक रहे हैं। फौरन वापस लौटेंगे इस बड़ी खबर पर और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के केदारनाथ यात्रा पर हम तमाम अपडेट्स और बड़ी खबर सबसे पहले आप तक पहुंचा रहे हैं। फौरन वापस लौटेंगे, आप बने रहिएगा हमारे साथ।